Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन एक से लेकर चार तक जो आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है उनको हमने डिस्कस कर लिया। आज हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की, ठीक है, जो कि आपका Botany का, ठीक है, किसका, Botany का पोर्शन है। इसमें हमने एक से चार तक डिस्कस कर लिए। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की, जो कि कह रहा है साइकस एवं इफेड्रा, ठीक है, क्या साइकस और इफेड्रा के नर युग्मकोद्भिद की तुलना कीजिए, ठीक है, किसकी, मेल गैमेटोफाइट, ठीक है, क्या बताना आपको, मेल गैमेटोफाइट, इन दोनों में तुलना करनी है कि आपका जो इफेड्रा है इसमें आपका मेल गैमेटोफाइट या नर युग्मकोद्भिद कैसा होता है, और जो आपका साइकस है इसमें आपका मेल गैमेटोफाइट या नर युग्मकोद्भिद कैसा होता है, ठीक है, क्या क्या इनमें स्टेप्स होती हैं, कैसे इनका जर्मिनेशन होता है, कैसे क्या होता है इनमें, ठीक है, तो वो हमने इसमें पढ़ना है, ठीक है। साइकस तथा इफेड्रा के नर युग्मकोद्भिद, ठीक है, जिन्हें हम गैमेटोफाइट कहते हैं, ठीक है, मेल गैमेटोफाइट, तो ये आपका क्या रहेगा साइकस, और इधर क्या रहेगा आपका इफेड्रा। दोनों में हमें क्या करना है, तुलना करना है, कंपैरिजन करना है, क्या इनमें समानताएं होती है और क्या इनमें असमानताएं होती हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें साइकस की, ठीक है, तो कह रहा है कि माइक्रोस्पोर से मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होता है, स्टार्ट होता है, ठीक है। जो आपका मेल गैमेटोफाइट है या नर युग्मकोद्भिद है, इसका स्टार्ट कहाँ से होता है, इसका फॉर्मेशन या इसका डेवलपमेंट कहाँ से होता है, ठीक है, इसकी वृद्धि कहाँ से शुरू होती है, तो ये भी होता है आपका माइक्रोस्पोर से, ठीक है, कहाँ से होता है, माइक्रोस्पोर से या लघु बीजाणुधानी से, कहाँ से, लघु बीजाणु, ठीक है, से, ठीक है, तो लघु बीजाणु से जो है किसका डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है आपका गैमेटोफाइट का, ठीक है, मेल का, किसमें, साइकस में। दूसरा इफेड्रा की अगर हम बात करें तो इसमें आपका मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट कहाँ से होता है, तो इसमें भी आपका माइक्रोस्पोर से ही मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट जो है स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, किससे, माइक्रोस्पोर या लघु बीजाणु से, ठीक है। दूसरा कह रहा है साइकस में कि माइक्रोस्पोर हैप्लाइड होता है और इसका फॉर्मेशन माइक्रोस्पोर मदर सेल्स में मियोसिस से होता है, किससे होता है, मियोसिस से होता है, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन से होता है, किसमें होता है ये, मदर सेल में या मातृ कोशिका में, ठीक है। माइक्रोस्पोर कैसा होता है आपका, हैप्लाइड, मतलब कि ये कैसा होगा आपका, एन गुणित, ठीक है, इसमें जो आपके क्रोमोसोम्स होंगे वो कितने होंगे, अगुणित होंगे, ठीक है, अब हैप्लाइड, तो ये हैप्लाइड आपका कैसा, तो अगुणित, अगुणित, ठीक है।
तो माइक्रोस्पोर कैसा होता है आपका? अगुणित होता है किसमें? इफेड्रा में, तो सॉरी साइकस में। इफेड्रा की बात करें तो कह रहा है माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर हैप्लाइड स्ट्रक्चर है जो माइक्रोस्पोर मदर सेल से मियोसिस के बाद डेवलप होता है। किसके बाद? मियोसिस के, ठीक है। इसमें भी माइक्रोस्पोर मियोसिस होता है मदर सेल के बाद, और इसमें भी होता है, ठीक है। मदर सेल्स का मियोसिस होता है तब जाके कहीं आपका जो है डेवलपमेंट होता है किसका? माइक्रो क्या पढ़ रहे हैं हम, मेल गैमेटोफाइट का, ठीक है। तो इस तरह से माइक्रोस्पोर आपका कैसा हो जाएगा, ये भी इसमें भी आपका अगुणित होगा या अगुणित संरचना का होता है जो माइक्रोस्पोर मदर सेल से, किससे? लघु बीजाणु मातृ कोशिका से मियोसिस के बाद बनता है। अब ये जो आपका माइक्रोस्पोर है, जो आपका माइक्रोस्पोर मदर सेल है, इसका क्या होगा? मियोसिस होगा या अर्धसूत्री विभाजन होगा। क्या होगा? अर्धसूत्री विभाजन होगा। उसके बाद जो है डेवलपमेंट होता है किसका? मेल गैमेटोफाइट का, किसमें? इफेड्रा में, ठीक है। थर्ड अगर हम बात करें साइकस की तो कह रहा है माइक्रोस्पोर का जर्मिनेशन, ठीक है, माइक्रोस्पोर का जर्मिनेशन जो आपका लघु बीजाणु होता है उसका जर्मिनेशन कह रहा है माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर ही प्रारंभ हो जाता है। जो आपका माइक्रोस्पोरेंजियम है इसमें आपके माइक्रोस्पोर पाए जाते हैं। क्या पाया जाता है? माइक्रोस्पोर, ठीक है। तो माइक्रोस्पोर का जर्मिनेशन किसमें हो जाता है भाई? उसी में, ठीक है, जहां पाए जाते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम में ही इनका जो है अंकुरण शुरू हो जाता है। इसमें अगर हम बात करें इफेड्रा में तो कह रहा है माइक्रोस्पोर का जर्मिनेशन उस समय स्टार्ट हो जाता है जब यह माइक्रोस्पोरेंजियम में रहता है, ठीक है। दोनों में ही सेम कहानी है अब तक हमने जो पढ़ा है, ठीक है। अब तक हमने जितने तीन आपके जो है पॉइंट पढ़े हैं तीनों में जो है सेम है, ठीक है। जैसा आपका मेल गैमेटोफाइट की जो कंडीशन आपकी साइकस में सेम वही आपकी किसमें, इफेड्रा में, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट आपका कह रहा है मेल गैमेटोफाइट, ठीक है, मेल गैमेटोफाइट या नर युग्मकोद्भिद का जो डेवलपमेंट है वो ओव्यूल में भी होता है। कहाँ होता है? ओव्यूल में, ठीक है। किसमें? अंडाशय में भी इसका डेवलपमेंट आपको देखने को मिलता है। किसमें? साइकस में। इफेड्रा में क्या कह रहा है कि मेल मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट ओव्यूल में पॉलिनेशन के बाद होता है। किसके बाद होता है भी? अंडाशय में होता है, लेकिन किसके बाद होता है? पॉलिनेशन यानी कि पराग परागकण के बाद होता है, ठीक है। जो परागण होता है पौधों में उसके बाद में जाके आपका मेल गैमेटोफाइट का जो है डेवलपमेंट होता है, कहाँ? अंडाशय में, ठीक है, आफ्टर पॉलिनेशन यानी कि परागण के बाद। किसके बाद? परागण के बाद, ठीक है। ये परागण क्या होता है? जब जब आपके जो मेल गैमेटोफाइट होते हैं, ठीक है, क्या जो मेल गैमेटोफाइट होते हैं वो आपके फीमेल अंग पर, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, वर्तिकाग्र कहते हैं, स्टिग्मा कहते हैं। तो यहाँ से जो आपके माइक्रोस्पोर्स होते हैं इनका वर्तिकाग्र स्टिग्मा तक पहुँचने की क्रिया क्या कहलाती है आपकी, परागण कहलाती है, ठीक है। इसमें जो आपके परागकोश भरे रहते हैं इनका किसी भी विधि द्वारा वर्तिकाग्र तक पहुँचना, कहाँ पहुँचना, वर्तिकाग्र, सॉरी वर्तिकाग्र तक पहुँचना, इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, परागण कहते हैं, ठीक है। तो ये किसी माध्यम से हो सकता है, कीटों द्वारा भी हो सकता है, ठीक है, और स्वतः भी हो सकता है, वायु द्वारा हो सकता है। तो इस तरह से कई विधियाँ हैं परागण की, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है आपका परागण, ठीक है। तो परागण के बाद आपका किसमें होता है, ओव्यूल में होता है, अंडाशय में होता है, ठीक है। फिफ्थ साइकस में कह रहा है कि माइक्रोस्पोर के डिवीजन से क्या बनता है, प्रोथैलियल से प्रोथैलियल सेल तथा एक एंथ्रीडियल सेल बनता है। तो क्या होता है भाई, जो आपका माइक्रोस्पोर है या लघु बीजाणु है, ठीक है, किसमें, साइकस में, तो इसका डिवीजन, ठीक है, क्या होगा भाई, माइक्रोस्पोर आपका है, इसका डिवीजन होगा, क्या हो गया आप, इसका डिवीजन हो गया, ये दो या दो से अधिक भागों में बट गया, तो उससे क्या बनेगा आपका प्रोथैलियल सेल बनेगा और एक क्या बनेगा आपका एंथ्रीडियल सेल। जो आपकी प्रोथै-, प्रोथैलियल सेल्स होती हैं, ठीक है, क्या होती है, प्रोथैलियल सेल्स, तो ये डिवीजन के बाद बनी पहली कोशिका होती है। क्या होता है भाई, डिवीजन के बाद बनी पहली कोशिका, ठीक है, डिवीजन के बाद बनी पहली कोशिका, बनी पहली कोशिका या सेल क्या कहलाती है आपकी, प्रोथैलियल सेल कहलाती है, ठीक है। उसके बाद एंथेरिडियल। तो ये तो होगी साइकस की कहानी। इफेड्रा में कह रहा है माइक्रोस्पोर से दो प्रोथैलियल सेल तथा एक एंथेरिडियल सेल्स का विकास होता है। इफेड्रा में देखो आपकी कितनी प्रोथैलियल सेल बनेंगी, दो, जबकि आपकी साइकस में कितनी प्रोथैलियल सेल्स बन रही थी, एक प्रोथैलियल सेल्स और एक ही आपकी एंथेरिडियल सेल्स बन रही थी। यहाँ पर आपकी दो प्रोथैलियल और एक एंथेरिडियल सेल्स बनेगा किसमें, इफेड्रा की बात कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्स कह रहा है प्रोथैलियल सेल काफी समय तक प्रेसिस्टेंट रहती है। कैसी रहती है, पेरिस्टेंट रहती है, मतलब इसमें काफी समय तक जो है अंकुरण नहीं होता है प्रोथैलियल सेल्स में। इसमें कह रहा है प्रोथैलियल सेल्स जल्द ही डीजनरेट हो जाती है। कैसी हो जाती है, जल्द ही ये डीजनरेट हो जाती है आपकी किसमें, इफेड्रा में, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसमें थोड़ा सा अंतर है आपका, इसमें कैसी रहती है प्रेसिस्टेंट, इसमें क्या जल्दी जो है, जो है वो डिजनरेट हो जाती है, ठीक है, प्रोथैलियल सेल्स या डिवीजन के बाद बनी पहली कोशिका। सेवेंथ इसमें कह रहा है आपका साइकस में कि एंथेरिडियल सेल का केंद्रक विभाजित होकर एक जनरेटिव सेल तथा एक ट्यूब सेल बनाता है, ठीक है। जो आपकी एंथेरिडियल सेल है वो क्या करती है, इसका जो केंद्रक है, एंथेरिडियल सेल का जो केंद्रक है ये विभाजित होकर क्या करेगा, अब ये, ये आपका दो भागों में विभाजित हो जाएगा और क्या बनाएगा, एक जनरेटिव सेल बनाएगा और एक क्या बनाएगा आपका ट्यूब सेल बनाएगा, ठीक है। तो एक जनरेटिव सेल बनेगी और एक आपकी कुछ इस तरह से ट्यूब सेल जैसी जो है बन जाएगी, ठीक है।
इसकी अगर हम बात करें इफेड्रा में तो कह रहा है कि एंथेरिडियल सेल का केंद्रक विभाजित होकर एक जनरेटिव सेल तथा एक ट्यूब सेल का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। दोनों में एक कहानी सेम है, ठीक है। दोनों में एंथेरिडियल सेल की जो कहानी है वो दोनों में सेल सेम है, ठीक है। एंथेरिडियल सेल जो है दोनों में इनका केंद्रक क्या होता है, विभाजित होता है और क्या बनाता है, एक, एक आपकी जनरेटिव सेल बनाएगा, दूसरी क्या बनाता है आपका ट्यूब सेल बना लेता है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो कहानी है एंथेरिडियल सेल की वो दोनों में आपकी सेम है, ठीक है। ये कह रहा है माइक्रोस्पोर का पॉलिनेशन थ्री सेल्ड स्टेज में होता है। जो आपका माइक्रोस्पोर है, लघु बीजाणु है, इसका पॉलिनेशन या परागण, क्या परागण कितनी सेल में होता है भाई, इसकी जो स्टेज है वो कितनी हो जाती, इसमें लगभग तीन सेल्स आपकी बन जाती, तब जाके जो है माइक्रोस्पोर का परागण होता है या वो वर्तिकाग्र पर पहुंचता है, ठीक है। इसमें क्या होता है आपका इफेड्रा में कह रहा है माइक्रोस्पोर का पॉलिनेशन फाइव सेल्ड स्टेज में होता है। यहाँ कम से कम आपकी पांच कोशिकाएं बन जाएंगी, कितनी, कम से कम आपकी पांच कोशिकाएं बन जाएंगी, तब जाके कहीं आपका माइक्रोस्पोर का जो है पॉलिनेशन या परागण होता है, ठीक है। तो इनमें आपको याद रखना है ये माइक्रोस्पोर का जो है पॉलिनेशन किसमें, साइकस में तीन सेल्ड स्टेज में होता है, जबकि आपका जो इफेड्रा है इसमें फाइव सेल्ड स्टेज में होता है, ठीक है, माइक्रोस्पोर का पॉलिनेशन। पॉइंट नंबर नाइन कह रहा है male gametes large two flagellated तथा कोनिकल होता है। जो आपका मेल गैमीट होता है, ठीक है, या नर युग्मक होता है, वो कैसा होगा आपका, बड़ा होगा और टू फ्लैजिलेट मतलब इसकी उसमें कैसे होंगे, दो फ्लैजिला पाए जाते हैं, ठीक है। कशाब जिसे हम कहते हैं जो गति करवाने के लिए सहायक होते हैं, ठीक है, किसी चीज में उसे फ्लैजिला कहते हैं, ठीक है। तो कैसा होता है, टू फ्लैजिलेट या बाई फ्लैजिलेट, ठीक है, दो कशाब इसमें पाए जाते हैं। और इफेड्रा में कह रहा है कि मेल गैमीट्स, जो आपका मेल गैमीट है या नर युग्मक है, वो दो तथा नॉन मोटाइल होते हैं। कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल, लेकिन होते कितने आपके संख्या में दो होंगे, लेकिन कैसे होंगे, नॉन मोटाइल, ये गति नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इफेड्रा में जो आपके मेल गैमीट होते हैं होते दो हैं, लेकिन कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल, यानी कि गति नहीं करते हैं। पॉइंट नंबर टेन की अगर हम बात करें तो साइकस में कह रहा है माइक्रोस्पोर से पॉलन ट्यूब का विकास होता है। जो आपका माइक्रोस्पोर है भाई, माइक्रोस्पोर से ही आपके पॉलन ट्यूब का जो है विकास हो जाता है, ठीक है। माइक्रोस्पोर से ही इसको कहते हैं पॉलन ट्यूब, तो इसका विकास हो जाता है। जो स्पर्म कैरियर नहीं है, क्या है भाई, इसका काम क्या करना है, इसका काम स्पर्म कैरियर है, स्पर्म को ले जाना नहीं है, ठीक है। स्पर्म इसमें क्या होगा भाई, मेल गैमीटोफाइट क्या होते हैं आपके, स्पर्म होते हैं, ठीक है। कह रहा है स्पर्म आर्किगोनियल चैम्बर में लिबरेट होते हैं, ठीक है। स्पर्म जो होते हैं वो आपके आर्किगोनियल सेल में लिबरेट होते हैं, लगे रहते हैं। इफेड्रा में कह रहा है माइक्रोस्पोर से पॉलिन ट्यूब का विकास होता है, ठीक है, दोनों में सही बात है। कह रहा है जो स्पर्म कैरियर होती है, लेकिन इसमें स्पर्म कैरियर होता है आपका कौन, पॉलिन ट्यूब, इसमें आपका स्पर्म कैरियर नहीं होता या मेल गैमेटोफाइट को नहीं ले जाता है, ठीक है। और इसमें आपका क्या होता है, स्पर्म कैरियर होता है, किसमें, इफेड्रा में, ठीक है। और आर्किगोनियल नेक में बस्ट हो जाती है, किसमें, जो आपकी आर्किगोनियल है वो किसमें बस्ट हो जाती है, आर्किगोनियल नेक में जो है बस्ट आपकी हो जाती है, ठीक है। कौन, जो आपका गैमीटोफाइट गैमीट था, ठीक है, मेल गैमीट था। इसके बाद इसमें स्ट्रक्चर दे रखा है आपका, यहाँ पर थोड़ा सा कह रहा है cycas development of male gametophyte, ठीक है, साइकस में नर युग्मक का बनना, ठीक है, नर युग्मकोद्भिद का बनना किसमें, साइकस में। तो ये जो आपकी कहानी है यहाँ से यहाँ तक की, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की आपकी जो कहानी है ये क्या है आपका डेवलपमेंट बिफोर पॉलिनेशन, यानी कि ये कहानी आपको क्या बताती है, ये बताती है कि भैया जो परागण है, क्या है, परागण है, परागण से, परागण के पहले की कहानी है, किसकी, परागण के पहले की, ठीक है, परागण के पहले की संरचना है, जिसमें क्या होगा आपका जो परागकण होगा, क्या होगा, परागकण, ठीक है, उसका जर्मिनेशन होगा, क्या होगा, जर्मिनेशन, ठीक है। तो इसमें आपका क्या दिखाया गया है यहाँ से यहाँ तक जो परागण है या परागकण है, ठीक है, क्या है, परागकण के परागण से पहले की घटना, ठीक है, क्या कहलाएगी, इसमें जो आपका जर्मिनेशन होता है, किस तरह से इसमें तीन सेल तक बनती हैं, तो वो जो है यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। ये आपका क्या है, कोई आपका परागकण है, ठीक है, क्या है, परागकण है, जिसमें आपका क्या है, नाभिक है। अब नाभिक आपका दो भागों में बट जाता है, जिससे आपका एक क्या होता है, प्रोथैलियल सेल्स, यानी कि डिवीजन के बाद बनी हुई पहली कोशिका या पहली सेल्स आपकी क्या कहलाती है, प्रोथैलियल सेल कहलाती है, ठीक है। सेकंड वाली को हम कहते हैं एंथेरिडियल सेल। अब इसमें जो आपका प्रोथैलियल सेल है ये आपका जनरल क्या है, जनरल ट्यूब सेल है, क्या है, जनरल ट्यूब सेल। और दूसरी आपकी क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी आपकी ट्यूब सेल, और एक आपका क्या हो जाएगा, फिर से आपका एक प्रोथैलियल सेल जो है इस तरह से बन जाएगा। तो यहाँ पर आपकी तीन सेल जो है बन चुकी है। एक प्रोथैलियल सेल मतलब प्रोथैलियल सेल था, सबसे पहले आपका एक जो है केंद्रक था, ये आपका दो सेल्स में डिवाइड हुआ, ठीक है, प्रोथैलियल और एंथेरिडियल। अब आपका जो प्रोथैलियल है, ठीक है, ये फर्दर दो भागों में डिवाइड हो गया, एक प्रोथैलियल और एक क्या बना लेता है आपका जनरल ट्यूब सेल बना लेता है, ठीक है, जनरल ट्यूब सेल, और आपका एक क्या बनेगा, केवल ट्यूब सेल बन जाएगा। इसके बाद इधर की जो आपकी कहानी ये कब है, ये आपके परागण के बाद की कहानी, किसके बाद की कहानी है भैया, पराग कोश से परागकण कहाँ पहुंच गए, वर्तिकाग्र पर पहुंच गए, फिर जाके इनमें इसका जो है अंडाशय में या ओव्यूल्स में इनका जो है निषेचन हो रहा है या इनका वृद्धि हो रही है, ठीक है। इस तरह से ये कहानी आपके किसकी है, परागण के बाद की, ठीक है। कह रहा है डेवलपमेंट आफ्टर पॉलिनेशन, यानी कि परागण के बाद इसमें जो वृद्धि हो रही है वो कुछ इस तरह से होगी, ठीक है। ये आपका क्या है, ये आपकी क्या थी भैया, ये आपका है ओव्यूल्स या अंडाशय, ठीक है, जो कि आपका पुरुष, अ, अ, किसका, पौधे का आपका फीमेल पार्ट है। कैसा है, फीमेल आपका पार्ट है, ठीक है, या मादा जननांग है, जिसको हम क्या कहते हैं, जो आपका तीन भागों में डिवाइड, डिवाइड रहता है, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय, ठीक है। तो पहले आपका जो ये आपका क्या, क्या गया, जो आपका पॉलिनेस, पॉलिनेशन कण है, ठीक है, या पॉलन ग्रेन है, वो कहाँ पहुंचेगा आपका वर्तिकाग्र पर, फिर धीरे धीरे कहाँ चला जाएगा, अंदर चला जाएगा जहाँ आपके अंडाशय रहते हैं, ठीक है। तो उनके साथ में ये क्या करेगा, फर्टाइल करेगा, और कुछ इस तरह से ही संरचनाएं आपकी जो है बनती जाएंगी, ठीक है। फाइनली आपका क्या बन जाएगा, एक सीलिया बन जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक। तो ये इस तरह से इसका जो क्या हो जाएगा, मेल गैमेटोफाइट के डेवलपमेंट किसमें हो जाएगा आपका, साइकस में, ठीक। इसी तरह से आपका इफेड्रा में दे रखा है, ठीक है, क्या इफेड्रा में मेल गैमेटोफाइट के डेवलपमेंट, ठीक है, ephedra development of male gametophyte, ठीक है, या नर युग्मकोद्भिद का विकास किसमें, इफेड्रा में। तो इसमें अगर हम बात करें, इसमें आपका क्या दे रखा है, इसमें केवल आपका, इसमें आपकी जो संरचना हमने उसमें देखी थी साइकस वाले में, जिसमें आपका क्या था, पॉलिनेशन के बाद भी दिखाया था, लेकिन इसमें आपका क्या है, केवल पॉलिनेशन से पहले की कहानी है, किस तरह से आपका जो है ये डिवाइड होता है, ठीक है। जो आपका मेल गैमीट्स होता है या नर युग्मकोद्भिद होता है या लघु बीजाणु होता है, वो किस तरह से आपका जो है पांच कोशिका में डिवाइड होता है, ठीक है। तो इसमें पांच कोशिका के बाद ही इसमें पॉलिनेशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये पांच कोशिका के बाद ही इसमें आपको पॉलिनेशन देखने को मिलेगा। तो ये पांच कोशिका तक की जो स्टेज होती है ये आपकी किसमें मिलती है, ये आपकी पराग कोश में ही देखने को मिलती है, ठीक है। किसमें, पराग कोश में ही ये स्टेज आपको जो है देखने को मिलती है, ठीक है, कुछ इस तरह से। ये आपका क्या होता है, परागकोश, जिसमें आपके छोटे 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 परागकण भरे रहते हैं। तो ये पूरी कहानी आपको कहाँ मिलेगी देखने को, इसमें ही। इसके बाद जाके कहीं इसका क्या होगा, पॉलिनेशन होगा, जो कि आपका वर्तिकाग्र पर जाएगा, फिर कहाँ चला जाएगा आपका वर्तिका में, और उसके बाद आपका अंडाशय में जाके क्या कर लेगा, निषेचन कर लेगा और बीजांड का जो है निर्माण कर देगा, ठीक है। तो इसमें आपकी सेल्स दे रखी है ए बी सी डी, तो यहाँ से आपका क्या है न्यूक्लियस, ये फर्दर डिवाइड होता चला गया, प्रोथैलियल सेल बन गई, ठीक है। इसके बाद ऊपर रह गया, अब ये दोबारा से आपका सेकंड प्रोथैलियल, ये आपका पहला था, ये तो दोबारा डिवाइड हो गया, ठीक है। तो ये क्या है आपका एक सेल्स है, ये दूसरी आपकी प्रोथैलियल सेल बन गई, ठीक है। और ये क्या आपका ट्यूब न्यूक्लियस, क्या है आपका ट्यूब न्यूक्लियस, ठीक है, इस तरह से। ये ऊपर क्या है आपका ट्यूब न्यूक्लियस, और ये क्या है आपका बॉडी सेल, क्या है ये आपकी बॉडी सेल और स्टॉक सेल, ठीक है, बॉडी सेल और स्टॉक सेल। अब ये क्या करेगा, अब ये वृद्धि कर जाएगा, ठीक है, लगभग पांच कोशिकाओं में जो ये खुद से पांच स्टेज सेल, ठीक है, फाइव सेल्ड स्टेज में ही इसका क्या होता है, फाइव सेल्ड स्टेज में इसका क्या होता है, पॉलिनेशन होता है। क्या होता है, पॉलिनेशन। अब ये बन गई आपकी फाइव सेल्ड स्टेज, ठीक है। अब जाके इसका पॉलिनेशन होगा, तब कहीं जाके ये वर्तिका अंडाशय में पहुंचेगा और वहां जाके इसका फर्टिलाइजेशन शुरू होगा, ठीक है, अंडा, अंडा के बाद, अंडे के साथ में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये आपने जो पढ़ा था इफेड्रा और साइकस में, ठीक है, इन दोनों के नर गैमेटोफाइट्स या नर युग्मकोद्भिद में हमने तुलना की थी, दोनों में अंतर जाना था, क्या अंतर है और क्या समानताएं हैं, ठीक है। और ये छोटे छोटे स्ट्रक्चर दे रखे हैं इनके, इनको आपको अच्छे से देख लेना है, ठीक है, इसको आपको अच्छे से दोनों को देख लेना है, ठीक है। एक ये है आपका और दूसरा आपका साइकस वाला ये है, ठीक है। तो इस तरह से इफेड्रा और साइकस इन दोनों में नर युग्मकोद्भिद का जो है तुलना हमने यहाँ पर कर ली है, डिस्कस कर लिया है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। और दोबारा से देख लें, अगर आपको पहली बार में समझ नहीं आया तो दोबारा से देख लें और थोड़ा आप अच्छे से रिवीजन कर लें, ठीक है। तो बन रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.